रूस ने दावा किया कि यूक्रेन ने काला सागर में उसकी गैस पाइपलाइन को निशाना बनाते हुए हमला किया। रूस की सेना ने इसका एक वीडियो भी जारी किया। जिसमें समंदर के बीचों बीच तैरते एक जहाज को निशाना बनाते हुए कई बम बरसाए गए वीडियो में जोड़तार ब्लास्ट के बाद धुएं का गोबार उठता दिखा रूस ने दावा किया कि यह हमला उस वक्त किया गया जब उनका जहाज काला सागर में गश्त कर रहा था तबी अचानक जहाज को घेर लिया गया और ताबर तोड़ बम बरसाए गए हाला कि रूस के रक्षा मंत्राले ने दावा किया कि यह हमला नाकाम रहा और युक्रेन की तरफ से किये गए इस हमले में कोई नुकसान नहीं हुआ असल में इस पाइपलाइन के जरीए रूस तुर्की को गैस की सप्लाइ करता है लेकिन युक्रेन ने रूस की गैस पाइपलाइन पर हमला बोला तो रूस की सेना ने युक्रेन के कई लेपर्ड टैंकों को भी तबहा करने का दावा कर दिया लेपर्ड टैंक जिलिंस्की की सेना को जर्मनी से मिले है जिनके दम पर यूक्रेन की सेना रूसी फॉज से मुकाबला कर रही है लेकिन रूस की सेना के मताबिक उसने अपने भीशन हमलों में यूक्रेन के साथ लेपड टैंकों को पूरी तरह बरबात कर दिया अगर रूसी सेना के दावे में सचाई है तो ये युक्रेन के लिए किसी बड़े जटके से कम नहीं क्योंकि इस जंग में बिटिन के लेपर टैंग युक्रेन के लिए काफी मददकार साबित हुए रूसी सेडा ने ये भी दावा किया कि जाबरिजिया में भी उसने युक्रेन के सेडा को भारी चोट पहुंचाई कि क्राइमिया में मौझ। एक केमिकल प्लांट के आस पास बारूदी सुरंगों का जाल बिचा दिया युक्रेन की मीडिया का दावा है कि पुतिन को इस बात का डर सता रहा है कि जिलिंस्की की फॉज कभी भी इस केमिकल प्लांट को निशाना बना सकती है और अगर ऐसा हुआ तो वहां बड़ी तबाही मच सकती है क्योंकि उस प्लांट में करीब 200 टन अमोनिया मौजूद है जिसके रिसाव की वज़े से हजारों लोगों की चान जा सकती है माना जा रहा है कि इसी वज़े से रूस ने युक्रेन की सेना को रोकने के लिए वहां बारूदी सुरंगें बिचा दी उधर पूरवी युक्रेन में जिलिंस्की के लडाको हेलिकॉप्टरों ने रूस के ठिकानों पर जम कर रॉकेट बरसा है युक्रेन की सेना ने दावा किया कि इस हमले में रूस के कई सेनिक मारे गए युक्रेन के इस पूर्वी हिस्से में पुतिन और जेलिंस्की की सेना के बीच पिछले कई महीनों से बीशन जंक शड़ी है और इसी कड़ी में युक्रेन की सेना ने रूस के खब्जवाले इलाके को हासिल करने के लिए आसमान से बमों की बारिश कर दी यूक्रेन की तरफ से जो वीडियो जारी किया गया उसमें जेलिस्की की सेना का एक हलिकॉपटर रूस के सैनने ठिकानों को निशाना बनाने के लिए उड़ान बरता दिखाये दिया उचाई पर पहुंचने के बाद उस हलिकॉप्टर ने दुश्मन के ठिकाने पर निशाना साधा और ताबर तोड रॉकेट बरसाने शुरू कर दिये इन हमलों में दुश्मन के कई ठिकाने नेस्ताबूद होते दिखे युक्रेन ने दावा किया कि जिस वक्त हमला किया गया उस वक्त वहां रूस के कई सेनिक और बक्तरबंध गाडियां मौजूद थी इधर चोटा राजन के शाफशूटर रहे गैंग्स्टर खान मुबारक की मौत हो गई जिसके बाद उसे अस्पताल में भरती करवाए गया जहां इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई बताए गया कि निमोनिया होने की वज़े से खान मुबारक लंबे समय से बीमार चल रहा था जानकारी के मताबिख खान मुबारक में एक क्रिकेट मैच के दौरान अमपायर को गोली मार दी थी और इसी घटना से वो चर्चा में आया था जिसके बाद उसने कई बड़ी घटनाओं को अंजाम दिया खान मुबारक को 2017 में लखनओ से ग्रफतार किया गया था लेकिन जून 2022 को से लखनओ से यूपी के हरदोई जेल में शिफ्ट कर दिया गया बताया जाता है कि खान मुबारक अंडर वर्ल डॉन छोटा राजन का शाप सूटर भी रहा था